नमस्ते, welcome to SANGITA FASHION। आज जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये जो ब्लाउज़ है इसकी आज हमने ब्लाउज़ डिज़ाइन बनाई हुई है। आज हम इसी ब्लाउज़ डिज़ाइन के साथ मैच होती हुई इसकी sleeves design बनाएंगे। तो हम यहाँ पे ब्लैक अस्तर के साथ आज हमने पहले ये ब्लाउज़ डिज़ाइन बनाई हुई है। देखिए मैंने इस तरह से ये ब्लाउज़ डिज़ाइन बनाई हुई है। अगर आपको ये ब्लाउज़ डिज़ाइन पसंद आ रहा हो तो उसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप ज़रूर चेक कर लेना ये मैंने किस तरह से बनाया हुआ है। या ये लेस है या फिर ये जो मैंने लेस वर्क की डिज़ाइन बनाई है ये, या फिर ये गले का आकार, ये सब कुछ मेरे चैनल पे है, आप ज़रूर देख लेना। अब हम इसकी sleeves design बनाते। यहाँ पे मैंने चार इंच के मेजरमेंट के साथ ये sleeves का आकार का लंबाई ली हुई है। यहाँ पे आप अपने हिसाब से जो कस्टमर की डिमांड हो उस हिसाब से आप ये लंबाई रख सकते हैं और उसी हिसाब से आप अपना हाँ, ये जो ब्लाउज़ डिज़ाइन है वो बना सकते हैं। फिर इसके बाद एक टिप लगाने के बाद यहाँ पे प्रेस टिप लगा कर लेनी है। ये जो प्रेस टिप है ये देखिए यहाँ से ये अस्तर की साइड हम ये प्रेस टिप लगाएंगे। उसके बाद हम पलटी करके ये यहाँ पे ऊपर की साइड से एक टिप लगाएंगे। अस्तर की साइड से प्रेस टिप लगाने की वजह से हमारे ऊपर के साइड एक ही टिप आती है तो ब्लाउज़ की फिनिशिंग बढ़ जाती है। अब इसके बाद बाद हम ये जो ऊपर की साइड है वहाँ पे दूसरी प्रेस टिप लगाएंगे और ये बाहर की साइड से भी टिप लगाएंगे ताकि हमारे जो अस्तर और जो ब्लाउज़ का फैब्रिक है वो, वो एक हो जाए। और इसके बाद बाद हम sleeves बनाने के लिए हमें आसानी बन जाए। अब इसके बाद हम sleeves बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं पहले ये सेंटर ले लेती हूँ, जो sleeves का बीचों बीच का सेंटर है उसको ऊपर ये निशान लगा कर ले रही हूँ। और इसके बाद जो हमें डिज़ाइन बनानी है तो उस डिज़ाइन के लिए एक एक आधा आधा इंच का मैंने यहाँ पे लिया हुआ है। ब्लाउज़ के ऊपर मैंने एक एक इंच के साथ निशान लगाया है। वहाँ पे बाजू की साइड थोड़ी बड़ी है, यहाँ पे ये, वहाँ पे ब्लाउज़ की साइड थोड़ी बड़ी रखी हुई है और यहाँ पे जो बाजू की साइड है वो थोड़ी सी छोटी हुई रखी हुई है, क्योंकि बाजू छोटी होने की वजह से अगर हमने थोड़ा सा बड़ा रखा तो जो सेंटर में हमारा अंतर आ जाता है वो बहुत बहुत ही बड़ा आता है, तो वो डिज़ाइन दिखने में अच्छी नहीं दिखती है। यहाँ पे अगर और बाजू का अंतर थोड़ा सा छोटा आ जाए तो वो डिज़ाइन दिखने में भी, भी अच्छी दिख जाती है। तो इस तरह से जब हम ये जो कस्टमर था, ये कस्टमर का जो बाजू था वो बहुत छोटा है, तो इस वजह से क्या होगा, अगर यहाँ पे अंतर ज़्यादा रखा तो वो बाजू आधी उसी अंतर में चली जाएगी। इस वजह से मैंने अंतर छोटा रखा हुआ है। और यहाँ पे हमें सेंटर में ये बटन्स लगाने हैं और ये जो बटन्स है यहाँ पे आप उसको इस फिट कर सकते हैं। यहाँ पे ये तीन बटन लगाए तो भी अच्छा दिख जाता है। अब इसके बाद अगर आपको मेरे ये ब्लाउज़ design, sleeves designs पसंद आ रहे हो, हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। Thanks for watching.